Hello friends, how are you all? I am Rajni Singh, your friend, guide and trainer. बहुत लंबी समय के बाद मैं एक short video को छोड़ करके एक long video की तरफ आई हूँ. But don't worry, ये long video बहुत long नहीं है. This video is also short, but full of information. आज का जो हमारा topic है, वो based है collective noun के examples के उपर. collective noun क्या होता है? जब हम किसी group या समू को हम किसी एक नाम से बुलाते हैं, तो वो नाम कहलाता है collective noun या collective names. तो आज हम ऐसे ही कुछ examples देखने जा रहे हैं, जिसमें हम देखेंगे एक ही जैसे चीजों के एक समू को हम कैसे एक ही नाम से बुला सकते हैं. अगर पानी वाले जहाजों का समू हो, means ships, इनके collection को हम क्या बोलते हैं? ships के collection को हम बोलते हैं, fleet, fleet. पानी वाले जहाजों के समू को, collective noun एक word है उसके लिए fleet. a swarm of ants, a swarm of ants means चीटियों का समू, चीटियों के समू को हम इंग्लिश में बोलते हैं, swarm. a swarm of flies, मतलब की मक्खियों के समू को भी हम swarm बोलते हैं, a swarm of flies means मक्खियों के समू को भी we used to say swarm. a swarm of girls, लड़कियों के समू को हम बोलते हैं, वैवी, we used to say वैवी in English to the collection of girls. a collection of women is also called वैवी, means जो ओरतों का, महिलाओं का समू होता है, उसे भी हम बोलते हैं, वैवी, वैवी of women. a band of musicians, जो musicians होते हैं, संगीतकार होते हैं, उनके समू को बोला जाता है, band, a band of musicians. a pair of shoes, जूतों के collection को हम बोलते हैं, a pair of shoes. a flight of birds, चिडियों के समू को हम बोलते हैं, flight, we say flight in English to the collection of birds. a crowd of people, लोगों के समू को हम बोलते हैं, crowd, जो नॉर्मल लोग होते हैं, किसी भी रीजन से उनकी भीड होती है, उसे हम बोलते हैं, crowd. a pride of lions, means शेरों के समू को बोला जाता है, pride, a pride of lions, a queue of buses, a queue of buses, मतलब जो buses होती हैं, उनके समू को हम बोलते हैं, queue, a choir of singers, a choir of singers, मतलब गायको के समू को हम choir बोलते हैं, a grove of trees, a grove of trees, मतलब पेडों के समू को हम grow बोलते हैं, a mob of people, a mob of people, अभी मैंने crowd of people भी बोला था, लोगों के समू को हम crowd भी बोलते हैं, और mob भी बोल सकते हैं, दोनों में difference यह है, कि जब लोग यूँ ही किसी normal purpose के लिए कठे होते हैं, भीर होती है तो वो crowd होता है लेकिन जब वो लोग गुस्से में होते हैं, angry होते हैं और शरार्ती लोगों का समू होता है जो कुछ भी तोड़ फोर कर सकते हैं, ऐसे लोगों के समू को mob कहा जाता है the mob of people तो ये थे आज के हमारे कुछ collective nouns, कुछ group names, सारे के सारे group को जब हम किसी एक नाम से बुलाते हैं तो वो नाम कुछ ऐसे होते हैं, और इनको हम singular की तरह treat करते हैं और अब हम मिलते हैं आपसे next video में, इसी series को continue रखेंगे because अभी बहुत सारे collective nouns remaining हैं तब तक अपना ध्यान रखिए, सीखिए और सिखाते रहिए मिलती हम आपसे next video में, बाबाय, take care of yourselves